चलिए अब आपको लिए चलेंगे गुलमर्ग और जहां पर टूरिस्ट का लगातार तांता लगा हुआ है बरफारी का सिलसिला बदस्तूर जारी है और खुबसूरती लगातार बंती ही देखी जा रही है लेकिन उसके साथ ही आपको बताना बहुत ज़रूरी है कि जो बाहर से टूरिस्ट यहाँ पर पहुंचे जा रही है उनका सबसे पहले कोविट का टेस्ट हो रहा है उसके बाद ही आगे जाने की इजास्ट दी जा रही है क्या कुछ पूरी जानकारी दे रहा है है यहाँ पर आदिल देखिए इस वाकित हम मुझूद है जिसे गेट वे आप गुल मर्ग भी का जाता है यहाँ पर कोविट की तिसरी लेहर को मद्य नज़र रखते हुए यहाँ पर बाद रहते तोर सयाओं को कोविट टेस्ट करने के बाद ही सहयती मकामात की तरफ इन्हें इजाज़त दी जा रही है इस डिजास्टर मैनेजमेंट अथार्टी है इनकी तरफ से जो यह पैंडेमिक को कंट्रोल करने के लिए डिस्टिक अड्मिस्टेशन की तरफ से हमें हिदायत मिली है तो डेली बेसिस पे जितने भी यहाँ टूरिस्ट चाहे लोकल है या बाहर से टूरिस्ट आते हैं हम इनकी दोनों टेस्ट करते हैं रैपिट टेस्ट भी करते हैं तो यह इसी लिए हैं क्योंकि जो कोविड एक पैंडमिक पिछले एक दो साल से हमें बहुत ज़्यादा परिशान करते आ रही है प्रिवेंशन इस बेटर देन किवर तो पहले हम यहीं चाहते हैं कि अगर कोई ऐसा ब हम उनको यहीं सला देते हैं कि जो यह कोविड एपरOPरेट बहेवर हैं आप उसको एपलाई कीजिए इसे एक तो आपने आपको जो है महफूज रख सकते हैं और साती साथ जो और लोग हैं इससे एफेक्ट नहीं हो सकते हैं कोविड एपरॉपरेट बहेवर अपनाने से अम रखें और साथ ही साथ और लोग जो है आफ के आस पास उनको भी आफ ये मेसेज देते जाएं कि ए इस कोविट से बचने के लिए हमें जो है बड़ा तयार रहना पड़ेगा और हमें जो है कापरिट्व रहना पड़ेगा एड्मिस्टेशन के साथ जुम्र कश्वीर में आलमगीरी वबा कुरोना विरस का फैलाव जारी दो लुक में एजल 138 नए मामले मुझबत इस वक्त हम मुझूद है सायथी मुकाम गुल्मर के टंग मरग में बिलकुल हमारे पीछे आप देख सकते हैं इस वक्त सायाओं को बाज़रते तोर कोविट ट आने की जुर्रत है ताकि इस कोविट की थर्ड वेव जो है जो महामारी है इससे हम बच सके अधिल डार जेकेट 24 & 7 News गुल्मर कश्मीर